दोस्तों, अगर आप लोग भी क्लास नाइन्थ से जो है अक्टूबर मंथ का एग्जाम देने जा रहे हो और अगर आपका पेपर मैथ का होने जा रहा है तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी के इस वीडियो में हम लोग मैथ का जो पेपर है उसका सोल्यूशन करेंगे और आपको पूरा ऑब्जेक्टिव का आंसर की बताएंगे, साथ में सब्जेक्टिव का भी आंसर की बताएंगे और ये भी बताएंगे कि इसका पीडीएफ कहाँ से आपको डाउनलोड करना है, जो कि यही आपके पेपर में सौ परसेंट पूछा जाएगा। तो चलिए बता देते कुछ आपको टॉपिक वगैरह जो कि समय वगैरह रहेगा डेढ़ घंटा का, ठीक है, और टोटल एग्जाम होता है आपका पचास मार्क्स के लिए, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे क्वेश्चन आंसर की ओर। तो यहाँ से आप लोग देखिएगा, देखिए टाइप बी में, सेक्शन बी में जो रहता है ना, इसमें एक से लेकर के तीस तक प्रश्न रहता है, जिसमें से पच्चीस ऑब्जेक्टिव बनाना होता है। तो मैं अभी आपको जो है ना टोटल क्वेश्चन का आंसर बता दूंगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि एक्स अक्ष और वाई अक्ष के कटान बिंदु को क्या कहेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो सी हो जाएगा, यानी कि मूल बिंदु। आगे का क्वेश्चन है कि एक्स अक्ष पर बिंदु के निर्देशांक के रूप में क्या होते हैं, तो दो का राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो है ना चार हो जाएगा, ये याद रखिएगा, और ये हो जाएगा एक्स चूंकि जीरो। आगे का क्वेश्चन है तीन नंबर, वाई अक्ष पर बिंदु के निर्देशांक के रूप क्या होंगे, तो देखिए तीन का भी ऑप्शन नंबर जो है बी बिल्कुल राइट होगा, यानी कि जीरो चूंकि वाई। नोट करते जाइएगा। आगे का क्वेश्चन है चार नंबर, मूल बिंदु के निर्देशांक क्या कहलाएंगे, ठीक है। तो चार का भी ऑप्शन नंबर जो है ना ए होगा, यानी कि जीरो चूंकि जीरो हो जाएगा। चलिए आगे का जल्दी से आप लोग नोट करिएगा। आगे पाँच नंबर है, एक्स अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को हम लोग क्या कहेंगे, तो पाँच का बिल्कुल राइट ऑप्शन नंबर ए होगा, यानी कि विकोटी हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन छः नंबर है कि वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को हम लोग क्या कहेंगे, तो देखिए छः का भी बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो है ना बी होगा, यानी कि भुज हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन नोट करिएगा, सात नंबर क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, प्रश्न है यदि एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज की आधार ए और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित हो तो त्रिभुज के क्षेत्रफल का समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का क्या होगा, तो याद रखिए इसका right answer option number B बिल्कुल राइट होगा, यानी कि आधा हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन है त्रिभुज का क्षेत्रफल उसके आधार और सदृश ऊंचाई के मान का क्या होगा, तो देखिए आठ का जो है ना बिल्कुल right answer option number B होगा, यानी कि आधा हो जाएगा। चलिए आगे का क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर पूछा गया नौ नंबर प्रश्न प्रश्न है समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होगा, जिसके लिए डायग्राम वगैरह भी पहले ही दे दिया है, तो डायग्राम को देखकर आप लोग जरूर नोट कर लेना। ये होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि डी सी गुना ए ई हो जाएगा। दस नंबर का आप लोग जल्दी से नोट कर लीजिए, पूछा गया एक सम चतुर्भुज के विकर्ण जो है ना पाँच सेंटीमीटर और चौदह सेंटीमीटर, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो देखिए दस का right answer option number A होगा, यानी कि पैंतीस सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो चलिए अब आप लोग जो है ग्यारह नंबर का नोट करिएगा, निम्न में से किस चर चर मान की संचयी बारंबारता सोलह होगा, तो देखिए सोलह का राइट आंसर इसके लिए देखिए डायग्राम वगैरह भी दे दिया गया है, तो अगर निकालने के लिए आता तो निकाल लीजिए, नहीं तो मैंने पहले ही निकाल लिया था। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर जो है ना सी होगा, यानी कि पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। चलिए ग्यारह हो गया। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। ग्यारह का मैंने क्या बताया, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल राइट है। अब आगे क्वेश्चन है बारह नंबर और प्रश्न पूछा गया, वर्ग अंतराल जो है ना पंद्रह पंद्रह से पच्चीस की उच्च सीमा क्या होगी? तो उच्च सीमा निम्न सीमा आप लोगों को पता ही होना चाहिए, ये होगा पच्चीस ही, क्योंकि उच्च सीमा ये जा रहा है सबसे आगे जो है जो अंक है बड़ा वही होगा, निम्न सीमा का था तो जो सबसे कम है तो वो होता। चलिए आगे है तेरह नंबर पूछा गया, वर्ग अंतराल पैंतीस पैंतीस इकतीस और पैंतीस की उच्चतम सीमा क्या होगी? तो इसका राइट आंसर जो है ना बिल्कुल क्या होगा, तो नोट करिएगा तेरह नंबर का, ठीक है। तेरह का क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर क्या है, तो यहाँ पर डी होगा, जो मैंने आपको बताया ही, जो उच्चतम पूछा तो जो सबसे बड़ी है वो होगा, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा आप, चौदह नंबर पूछा गया कि वर्ग अंतराल पंद्रह और दस और पंद्रह की निम्न सीमा क्या है, तो निम्न सीमा मतलब कि जो कम है सबसे छोटा अंक है तो ही ना होगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो बी बिल्कुल राइट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए आप लोग, जल्दी से बताइए आंसर। तो देखिए उच्च सीमा और निम्न सीमा से काफी प्रश्न पूछा जा रहा है। तो देखिए वर्ग अंतराल यहाँ पर पूछा छत्तीस से चालीस की निम्न सीमा क्या होगी, निम्न सीमा का मतलब हो गया कि कम, ठीक है, कम सबसे कम कौन सा है अंक, तो ये पूछा गया, तो आप लोग जल्दी से इसका कमेंट बॉक्स में आंसर भी बताएंगे, ठीक है। तो चलिए छत्तीस बिल्कुल राइट है अगर आप लोगों ने भी बताया तो। आगे का क्वेश्चन नोट करिएगा जल्दी से, सोलह नंबर पूछा गया, एक सिक्के को एक बार उछाला जाता है तो एक चित आने की प्रायिकता क्या होगी, तो चित आने की प्रायिकता का मतलब है कि वन बटे टू होना चाहिए, तो बिल्कुल राइट अगर आप लोगों ने ऑप्शन नंबर ए चूज किया तो बिल्कुल करेक्ट है। आगे सत्रह नंबर है कि एक पासा को एक बार फेंका जाता है तो सम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी, तो सत्रह का बिल्कुल राइट आंसर अगर आप लोगों ने ऑप्शन नंबर जो है ना ए बताया तो बिल्कुल सही है, क्योंकि पासा फेंका गया है तो एक बटे दो आ सकता है। अठारह नंबर का जल्दी से बताइएगा, एक पासा को एक बार फेंका जाता है तो विषम संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी, तो विषम संख्या आने का मतलब सीधा सीधे हम लोग क्या कर सकते हैं, जल्दी से आप लोग कमेंट बॉक्स में बताना कि ये जो है ना आ भी सकता है नहीं आ सकता, यानी कि वन बटे टू। चलिए उन्नीस नंबर है कि प्रत्येक वास्तविक संख्या एक परिमेय अपरिमेय संख्या हो सकती है क्या, ये सत्य है या असत्य या फिर असंभव या फिर इनमें से कोई नहीं, तो जल्दी से बताना आप लोग, तो बिल्कुल राइट बता रहे हो, ये है असत्य, ठीक है। चलिए आगे बताइए आप लोग। चलिए बीस नंबर का बताना आप लोग, प्रत्येक परिमेय संख्या क्या एक वास्तविक संख्या होगा, तो प्रत्येक परिमेय संख्या तो हाँ वास्तविक संख्या हो सकता है, तो बीस का अगर क्या बताए हो आप लोग ये सत्य ही होगा, ठीक है। चलो आगे का क्वेश्चन पूछा है किस नंबर की प्रत्येक पूर्ण संख्या एक प्राकृतिक संख्या होगी क्या, तो प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृतिक संख्या निश्चित तौर पर जो है होती है, तो ये सत्य होगा इक्कीस नंबर का, ठीक है। चलिए आगे का जल्दी से आप लोग बताइएगा, बाईस नंबर प्रश्न पूछा गया कि प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होगी क्या, तो प्रत्येक प्राकृतिक संख्या तो पूर्ण संख्या जो है या नहीं हो सकती है, शायद होना चाहिए, हाँ होगा, देखो हो जाएगा, बिल्कुल राइट है। इसका देखना ऑप्शन नंबर बाईस का जो है वन होगा। आप लोग एक बार बताना, तो मैंने इसका क्या होता था, देखिए इक्कीस का मैंने क्या बताया था आप लोग बताना, इक्कीस का ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है, नोट करना इक्कीस का बी। और चलो बीस का मैंने क्या बताया था, बीस का, बीस का क्या बताया था मैंने, तो बीस का ऑप्शन नंबर ए बताया था क्या, ये बिल्कुल राइट है। और उन्नीस का भी नोट कर लेना, उन्नीस का मैंने क्या बताया था, और ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, तो सबका नोट कर लेना, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था। चलो बाईस का मैंने बता दिया क्या, तो बाईस का मैंने ऑप्शन नंबर ए बता दिया। आगे का क्वेश्चन है कि तेईस नंबर प्रत्येक परिमेय संख्या जो है ना एक पूर्ण संख्या होगी क्या, तो तेईस का ऑप्शन नंबर बी नोट कर लेना, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यानी कि असत्य होगा। आगे का क्वेश्चन है पच्चीस चौबीस नंबर कि प्रत्येक पूर्णांक एक परिमेय संख्या होगी क्या, तो चौबीस का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, यानी कि सत्य होगा। चलिए जल्दी से आप लोग जो है ना चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो कर लीजिए, क्योंकि आपको बता दें यह पेपर सौ परसेंट ओरिजिनल है, लेकिन आप लोगों का एग्जाम स्टार्ट कब हो रहा है, क्योंकि वीडियो बहुत पहले ही डाला जा रहा है, तो इस बार जो है दो सेट आएगा, ठीक है, तो इस कारण से दोनों सेट को देखना है आपको। तो ये सेट तो आपने देख लिया, अगर आपके एग्जाम में ये सेट पूछेगा तो आराम से आप लिख दो, बना लोगे, अगर नहीं पूछता है तो फिर कहोगे सर फेक वीडियो। तो इसीलिए मैं क्या बोल रहा हूँ, आपको चैनल को ना सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, और नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लो, क्योंकि आपको बता दें चौबीस तारीख से लेकर के, ठीक है, आपको फिर से बता देंगे एक बार, चौबीस से लेकर के पच्चीस तारीख इन दोनों दिन के बीच जो है ना सेट टू का सोल्यूशन आएगा। इसीलिए आप लोग सब्सक्राइब करके रखोगे तो जब भी वीडियो आएगा तो आराम से दोनों सेट मिला लोगे और एग्जाम में जा करके लिख दोगे, ताकि आपको ये ना लगे कि फेक क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये डाउट मन से हटा लेना, और आप कई बच्चे कमेंट भी करते थे, इसलिए मैंने वीडियो में ही बोल दिया ताकि आप लोग मुझे व्हाट्सअप पर ना पूछना, ठीक है। चलो आगे देखो, पच्चीस नंबर है कि त्रिभुज ए बी सी में कौन त्रिभुज कौन बी जो है पचपन डिग्री है और कौन ए सत्तर डिग्री है, तो त्रिभुज या त्रिभुज किस प्रकार का होगा, ठीक है। तो देखो बिल्कुल राइट आंसर क्या बताया आप लोग जल्दी से बताना, तो ऑप्शन नंबर जो है ना सी बिल्कुल राइट है, ठीक है, समद्विबाहु त्रिभुज। आगे का क्वेश्चन है देखिएगा छब्बीस नंबर, त्रिभुज ए बी सी में ए बी बराबर जो है ना ए सी है, तो कौन ए बराबर कौन बी बराबर पैंतालीस डिग्री है तो सी बराबर क्या होगा। तो देखो यहाँ पर लिखा ही गया होगा सी क्या हो सकता है, सी निश्चित तौर पे हम लोग कह सकते हैं पैंतालीस डिग्री के बराबर ही होना चाहिए, तो छब्बीस है तो छब्बीस का पैंतालीस डिग्री होगा, क्योंकि क्योंकि पैंतालीस पैंतालीस जो है ना ये हो जाएगा आपका नब्बे, और नब्बे के बाद क्या हो जाएगा उधर एक सौ तीस, ठीक है। चलो आगे आप लोग देखना एक सौ बीस होगा, ठीक है। तो देखो सत्ताईस नंबर पूछा गया त्रिभुज ए बी सी में बी ए बी सी और ए ए बी दोनों बराबर है, तो यहाँ पर त्रिभुज बी बी है नाइन्टी डिग्री अस्सी डिग्री, ठीक है। तो बताना है ए डी क्या होगा, तो देखो बिल्कुल राइट आंसर क्या बता रहे हो आप लोग बताना, ठीक है, बताना जरूर पैंतीस पचास डिग्री होगा। चलो आगे का क्वेश्चन का आंसर आप लोग जरूर बतलाना। देखो क्वेश्चन पूछा कि बहुपद दिया गया है यहाँ पर पाई बटे two into x square plus x में, तो एक्स पर एक्स पर पावर टू का गुणनांक क्या होगा, तो भी देखो बिल्कुल राइट आंसर अट्ठाईस का होगा, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर जो है अट्ठाईस का बी हो जाएगा, यानी कि पाई बाई टू हो जाएगा, क्योंकि गुणनांक जो है ना यही आपका हुआ पाई बाई टू, ठीक है। चलो आगे का क्वेश्चन है उनतीस नंबर पूछा गया कि बहुपद दिया गया है यहाँ पर root under two x minus one, तो एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या होगा, तो बिल्कुल राइट आंसर क्या बता रहे हो बताना जल्दी से। तो देखो जीरो के बराबर हो जाएगा, क्यों होगा, क्योंकि पाई में संख्या आ गई है ये, ठीक है, ये पाई में आ गई है इसलिए जीरो होगा, तो ध्यान रखना आप लोग, पाई में आता है तो जीरो हो जाता है।
देखो आगे पूछा x square minus x plus seven में एक्स का गुणांक क्या होगा, तो इसका अगर बताओगे तो देखो एक्स के गुना में जो होगा वही होना चाहिए। तो देखो बिल्कुल राइट आंसर एक्स के गुना में क्या है, तो देखो एक्स के गुना में यहाँ पर माइनस वन आना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर वन माइनस है ना, जब हम प्लस किसी भी संख्या से करेंगे तो माइनस वन आएगा, तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल राइट होगा। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया, आप चैनल वगैरह को सब्सक्राइब कर ही लेना, क्योंकि बीच में ही मैंने बोल दिया था। और जिस भी सब्जेक्ट का आपको नाइन्थ क्लास का या फिर जो भी क्लास का आपको पेपर चाहिए, आप लोग एक बार कमेंट कर देना, मैं बिल्कुल आपका कमेंट देख करके जो है वीडियो बना दूंगा, ठीक है। तो चलिए धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप तमाम दोस्तों को जय हिंद, साथ में बाय बाय।